हेलो फ्रेंड्स मैं अनामिका मेरी किजिन में आप सभी का स्वागत है आज मैं मतर पुलाव की रेश्पी लेकर आए हूँ इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में उतना ही टेश्टी है सदनली कोई गेश्ट आजा है तो हम इसे फटाफट बना लेते हैं तो फ्रेंड्स इस रेश्पी को आप जरू ट्राइ किजिएगा अगर आज की मेरी रेश्पी आपको पसंदा है तो मेरी चैनल को लाइक किजिए सब्सक्राइब किजिए शेयर किजिए और कमिन करना मत भू तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे दो तेज पत्ति एक एश्टिक दाल चिन्नी का एक बड़ी इलाइची दो छोटी इलाइची पांच लॉंग आधा चमजीरा दस ब्लैक पेपर और ये चक्रफुल को हमने तोड़ जारी होल मसाला को हम तेल में डालेंगे और इसे हम मेधियम फ्लेम पे भूनने देंगे इससे क्या होता है करम मसाले का आरोमा तेल में अच्छे से आ जाता है तो आप कभी भी तेल हीट करके गरम मसाला न डालें गैस के लोग टेम पे ही डालें और उसे अच्छे से भूलने दें तो अब ध्यान से रेखें गरम मसाला का Color चेंज हो गया है अब हम इसमें आधा कटा हुआ प्यास डालेंगे और इसे अच्छे से भूलनेंगे अब हम इसमें डालेंगे एक चमत अद्रक लहसुन का पेश्ट और इसे भी एक मिनट तक प्याज के साथ घुन लेंगे अभी से ही मटर पुलाव की मशाले की खुश्बू आने लगी तो हमें इसे ब्राउन नहीं होने देना है केवर इसका कच्चापन दूर करना है लैसुन का कच्चापन दूर हो गया है अब हम इसमें डालेंगे मटर तो यह मेरा ताजा मटर है इसे हम डालके और एक मिनट इसे भी अच्छे से भून लेंगे तो यहां रहे हम सारे तुर्शिस मेडियम फ्रेंटे कर रहे हैं तो इसे हम एक मिनट तक तेर की साथ भूनेंगे हमने मटर को एक मिनट तक घूम लिया है अब हम इसमें डालेंगे तेर्श्ट के अनुशार नमक तो यहां पे हम डेज़ जमस नमक डाल रहे हैं और साथ में हम डालेंगे निम्बू का रस्ट यहां पे एक निम्बू का रस्ट हमने निकाल लिया है और इसे हम मटड के साथ मिक्स कर लेंगे इसे क्या होता है मटड का कलर चेंज रही होता है अब हम इसमें डालेंगे चावल तो हमने एक लास चावल को दो बड़ होके पानी में डुबा के रख लिया था इसे हम 10 मिनट तक पानी में रखने के बाद इस्टेन किये अब हम इस चावल को मटर में डाल देंगे तो हमने चावल को डाल दिया है अब हम इसे मटर के साथ ऐसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और धीरे धीरे चलाते हुए एक मिनट तक हम मटर के साथ चावल को भी भून लेंगे चावल पे तेल की अच्छी सी कोटिंग हो जानी चाहिए फिर हम पानी डालेंगे चावल को हमने भून लिया है अब हम इसी क्लास से एक ग्लास चावल लिये थे तो इसी ग्लास से हम सवा ग्लास पानी डालेंगे तो ये हम एक ग्लास डाले और यहाँ पे वन फोर्थ ग्लास हम और पानी डाल रहे हैं अब हम क्या करेंगे? चावल, मटर, सब को अच्छे से मीक्स कर लेंगे उबाल आने के बाद हम ढगकन को लगाएंगे तो हमने चावल, मटर, सब को अच्छे से मीक्स कर लिया पानी सवा ग्लास डाल दिया अब हम प्रेशर कुकर का ठकल लगा देंगे और गैस का फ्लेम हम मेडियम कर लेंगे एक सिटी आने के बाद हम गैस को बंद करेंगे प्रेशर कुकर में हमने एक भीसिल आने दिया और गैस को हमने अपने आप निकलने दिया तो भीसिल हटा के हम देखेंगे गैस निकल चुका है अब हम ढखकन को खोलेंगे तो अब ध्यान से देखिए कितना बढ़िया खिला खिला मटर पुलाव बनकर तयार है अब हम एक चमल से इसको साइट से ऐसे धीरे धीरे मीक्स कर लेंगे एक एक दाना अलग अलग खिला हुआ तयार हुआ है नम बीच में पानी बचा है एक दम फरफिक्ट पुलाव तयार हुआ है तो इसे अब हम सर्व करेंगे तो हम एक प्लेट लेंगे और इसमें हम पुलाव को सर्व करेंगे अब ध्यान से लेखिए कितना बढ़ियां दाना दाना अलग निकल रहा है मटर पुलाव बनकर तयार है इसे आप भी जरूर ट्राइ कीजिएगा अगर आज की मेरी एरेश भी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए धन्यवाद